आज हम बात करेंगे दुनिया के सबसे बड़े हिंदू मंदिर की वो मंदिर जिसका निर्मान आज भी आर्केोलोजिस्ट के लिए एक पहली है और सिर्फ इस मंदिर की रचना ही नहीं बलकि इस मंदिर को बनाने वाले लोग भी किसी पहली से कम नहीं थे क्योंकि वो लोग कैसे बनाय था वो कहा रहते थे और वो इस मंदिर को जंगल के कबजे में छोड़ कर क्यों चले गए ऐसे कई सारे सवाल है जिनके जवाब आज तक शोत करताओं के पास नहीं थे लेकिन पिछले कुछ महिनों में कई सारी एडवांस टिकनिक का यूज करके इस मंदिर के रह खड़ा है वीडियो काफी इंटरस्टिंग होने वाला है तो इसे पूरा जरूर देखे अंगकोर वाट मंदिर मौजुद है कंबोडिया में जीहा दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर होने के बावजुद यह मंदिर भारत में मौजुद नहीं है लेकिन यह मंदिर एक समय में अखंड भारत का हिस्सा जरूर था लेकिन फिर क्यों आकार से इतना विशाल मंदिर जिसे बनाने के लिए उस समय के हिसाब से भी लाखों रुपए खर्च किये गए थे जिसे बनाने के लिए लाखों लोगों ने दिन रात कड़ी मेहनत की थी आज उस मंदिर प समर्पित इस भव्य मंदिर को राजा सूर्य वर्मन ने बारवी सदी में बनवाय था ये मंदिर करीब 162 हिक्टर में फैला है और यहां करीब 1000 से भी ज्यादा छोटे और बड़े मंदिर मोजुद है इन मंदिरों में कई हिंदू देवी देवताओ की मुर्तिया है रामायन महाबारत से जुड़े कई प्रसंग दीवारों पर तराशे हुए है ये मंदिर कितना विशाल है इसका अंदाजा आप इस बात सही लगा लीजी कि इस मंदिर में प्रवेश करने के लिए जो एक विशाल गेट बनाए गया था उसकी चोड़ाई ही करीब 1000 फिट है और इस पूरे मंदिर के चारों तरफ 3 किलोमेटर लंबी पत्थर की दीवार भी मोजुद है सिर्फ सोच कर देखिए कि इस मंदिर को बनाने के लिए उस समय कितने मजदूर लगे होंगे और इतनी महनत करके इतना पैसा खर्च करके इतने विशाल मंदिर को बनाने के पीचे का मकसद क्या था और अगर यहां का राजा मंदिर ही इतना विशाल बना सकता है तो उसका खुद का महल कितना बड़ा होगा और वो महल आखिर है कहा जाहिर सी बात है कि इतने बड़े मंदिर को देखकर ये सवाल भी आर्केयोलोजिस्ट के मन में आया था कि इस मंदिर के आसपास लोग exactly रहते कहा पर थे उनके घर कहा पर थे इस बात का पता लगा नहीं के लिए archaeologist ने कई advanced technologies का सहरा लिया जिसमें से एक थी LIDAR technology जब LIDAR technology का इस्तिमाल करके इस पूरे area के 3D mapping की गई तो शोत करताओं को एक बात पता चली कि इस मंदिर के आसपास ना सिर्फ प्राचीन समय में एक पूरा का पूरा गाव बसा था बलकि इस मंदिर के चारो तरफ पानी के ऐसे channels थे जो इंसानों द्वारा बनाए गए थे इस मंदिर की रचना पर अगर हम नजर डालते हैं तो ये बात पता चलती है कि इस मंदिर के निर्मान में कई सारे बड़े बड़े पत्थर इस्तिमाल हुए थे और वो आकार में इतने बड़े थे कि सिर्फ एक पत्थर को तराश कर उसे अपनी जगह पर ले जाकर बिठाने के लिए घंटों का समय लगता होगा ऐसे में लाखों पत्थरों का इस्तिमाल करके इतने विशाल मंदिर को कैसे बनाया होगा इस सवाल ने आर्कियोलोजिस्ट को परिशान करके रखा था जिसका जवाब लाइडर मैपिंग के बाद उन्हें मिल गया इस मंदिर के चारों तरफ पानी के ऐसे चैनल्स बनाय गए थे जिनका इस्तिमाल तराशी होए पत्थरों को अपनी जगह से इस मंदिर के पास पहुचाने के लिए किया जाता था लेकिन अभी भी सवाल कई सारे थे जैसे कि इतना विशाल मंदिर बनाने वाले सामराज्य के पास इतना पैसा कहा से आय था और वो टेकनी कहा से आयी जिससे इतना complicated structure वहाँ खड़ा हो पाया जैसे ही इस विशे में खोच आगे बड़ी खोच करताओ को इस मंदिर के internal structure में mysterious iron plates मिली इस मंदिर के construction में इस्तिमाल किये गए बड़े बड़े पत्थरों को आपस में जोडने के लिए इन iron plates का use किया गए था और ऐसे इस मंदिर में हजारो iron plates बिठाई गए थी इन plates के मिलने के बाद researchers को कई सवालों के जवाब मिल गए तो साथ ही कुछ नए सवाल भी खड़े हुए जैसे कि इतनी सारी metal plates के लिए इतना लोहा कहा से आया इस सवाल का जवाब researchers ने मंदिर में ढूनने के कोशिश की लेकिन उन्हें जवाब नहीं मिला तो वो अपनी खोज मंदिर से बाहर लेकर गए और मंदिर के आसपास के इलाके में जैसे कुछ आगे बड़ी खोज करताओं को जमीन में दफन भट्टियों के आउशेश मिले इन में से कुछ भट्टिया तो इस मंदिर के बनने से पहले ही इस्तिमाल हो रही थी इस इलाके में खास प्रजाती के लोग रहते थे और इनी लोगों के पास लोहा बनाने का सीक्रेट नौलेज था यहाँ के आसपास के इलाके में शोद करताओं को एक और इंटरस्टिंग चीज मिली स्लॉग यह एक पत्थर जैसा हार्ड मटेरियल होता है जो किसी भी लोहे की भट्टी में as a by-product निकलता है यह स्लॉग इस बात का सबूत था कि इस इलाके में उस समय लोहे की कई सारी भट्टिया थी और इनी भट्टियों में वो metal plates बनाई गई थी जिसके support से अंगकोर वाट का पूरा मंदिर खड़ा है इस मंदिर के मजबूती से खड़े होने के पीछे सिर्फ वो बाते ही जिम्मेदार नहीं है जो उपर से दिखाई देती है बलकि इस structure में कई ऐसे पत्थर भी चीपे है जिनके बारे में आज तक किसी को पता नहीं था और ये खास किसम के पत्थर थे laterate blocks laterate ये पत्थर वजन में हलका होता है पूरस होता है और इसकी सबसे बड़ी खासियत ये होती है कि ये बहुत अच्छे तरीके से शौक एब्जोर्बर का काम करता है इस पत्थर के मिलने के बाद एक सबसे बड़े सवाल का जवाब मिल ही गया कि आज तक कोई भी बड़ा भुकम इस मंदिर को नुकसान क्यों नहीं पहुचा पाया था चलो भुकम से इस मंदिर को कौन बचाता है इसका पता तो चल चुका था लेकिन इस मंदिर के चारो तरफ मोजुद पानी में ये मंदिर कभी डूबा क्यों नहीं इसके पेची की वज़ा क्या थी? इस मंदिर को बनाने वाले लोग काफी होशियार थे वो जानते थे कि इस मंदिर के आसपस मोजुत पानी कभी भी इस मंदिर को ले कर डूप सकता है और इस मंदिर को दूसरा खतरा था इसके नीचे मोजुत जमीन से जो धीरे-धीरे सूखने लगी थी इस प्रोब्लेम का सूलूशन भी उन लोगों के पास तैयार था इस मंदिर के चारो तरफ उन्होंने पानी के ऐसे मोट्स बनाए जिन में पानी भरकर वो मंदिर के चारो और घुमता था और पूरे मंदिर के नीचली जमीन को गिला करता था और इसे होता ये था कि मंदिर के नीचे मोट्स जमीन कभी सूखी नहीं वो हमेशा गिली और मजबूत रही इससे मंदिर को एक मजबूत प्लेटफॉर्म प्रोबाइड हुआ जिसने इस मंदिर को पानी में डूबने से बचाने का काम किया अगर मंदिर के आसपास मोजुद पानी को strategically पूरे मंदिर के नीचे मोजुद जमीन में equally distribute नहीं किया जाता तो इस जमीन को सूखने में और इनमें cracks बनने में ज्यादा वक्त नहीं लगता और इस से इस पूरे मंदिर को नुकसान पहुच सकता था इस मंदिर से जुड़ा और इस सब्भेता से जुड़ा एक आखरी सवल अभी भी मोजुद था कि आज इस मंदिर की हालत ऐसी क्यो है क्यो आज इस मंदिर पर जंगल ने पूरी तरह से कबजा किया हुआ है और इस इलाके में ऐसा क्या हुआ था कि इस मंदिर में अचानक पूजा अरचना बंद हुई और लोग इस मंदिर को और आसपास के इलाके में मोचुत अपने घरों को छोड़ कर चले गए वो लोग इतने होशयर जरूर थे कि उन्होंने अपने खाने का बंदोबस्त अच्छी तरह से कर लिया था क्योंकि इस मंदिर के आसपास के कई सेकडो एकर इलाके में राइस प्लांटेशन के सबूत मिले है यह आपर इतना राइस उगया जाता था जो लाखों लोगों का पेट भर सके तो फिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि इतना सारा खेद भी लोगों का पेट नहीं भर सका इस सवाल का जवाब आर्कियोलोजिस्ट को इस मंदिर से 3 किलोमेटर दूर मोजुद एक पत्थर के स्ट्रक्चर से मिला इस स्ट्रक्चर का अभ्यास करने पर खोच करताओ के ध्यान में ये बात आई कि उस स्ट्रक्चर का जो सबसे नीचला स्टर था वो पूरी तरह से एक्सपोज्ट था जबकि एक समय में ये पूरा इलाका नदी के प्रवा में डूबा था जिससे ये बात पता चली कि अचानक कम हुए पानी के स्टर की वजह से यहां के लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ा चावल के खेतों के लिए उन लोगों ने जो इरिगेशन सिस्टम बनाई थी वो सिस्टम पूरी तरह से फेल हो गई थी जिससे यहां उगने वाले चावल में बूरे तरीके से गिरावट आई धीरे धीरे खाने की तलाश में लोग यहां से दूसरी जगह जाकर बसने लगे और इस क्षेत्र की आबादी कम हुई और धीरे धीरे हालत इतनी खराब हुई कि सेकड़ो सालों तक गुमनामी में रहने के बाद जब दोबारा ये मंदिर दुनिया के सामने आया तो इस मंदिर पर जंगल ने पूरे तरीके से अपना कबजा कर लिया था तो यह थी कहानी दुनिया के सबसे बड़े हिंदु मंदिर की और साथ ही एक ऐसे एडवांस स्ट्रक्चर की जिसकी बनावड दुनिया के सामने एक पहली बनकर खड़ी थी लेकिन ज्यादा लोग इस मंदिर के बारे में बात नहीं करते जबकि देखा जाए तो इस मंदिर को बनाने के लिए सारी ऐसी एडवांस टेकनिक का यूज किया गया था जो अपने समय से आगे थी उम्मिदे आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करोगे और भारत का हिस्सा ना होते हुए भी भारत की शान पूरी दुनिया में बढ़ाने वाले इस मंदिर की ये जानकारी बाकी लोगों तक पहुचाने में हमारी मदद करोगे